गोगरा घाट पर आए हुए हैं मा नर्वधा जी के दर्शन करने और गोगरा घाट पर हम गोगरा संत कुटी में आए हुए जहां पर एक माराज जी हैं बावाजी हैं जो लगभग 99 साल के हैं और यहीं पर बिराजमान है 40 साल लगबग एकी इस्थान पर तपस्चर करते करते हुगा हैं बावा जी को इसको गोगरा कुटी के नामसे भी जानाजाता है और यहाँ पर बावा जी के पास ज陪 हम आते हैं तो काफी मन को सांती मिलती है एक घोगरा घांटे संत कुटी है घोगरा कुटी के नाम से भी जानी जाती है बाबा के पास लेकिन यहाँ बाबा के पास हम आते हैं तो कोई रोक टोक नहीं है बाबा के पास आएं प्रेम से बेठें प्रेम से उठें और प्रेम से भोजन परसादी गिरहन करें बाबा जी भ और हमारी के तट पर दर्सन करने के लिए निकलते हैं तो हमारी मा नर्वदाजी से यही आसा रहती है कि मा नर्वदाजी के सांसा सिद्ध संतों के भी दर्सन हो जाएं और इसे में मा नर्वदाजी हमारी इस आसा को परिपूर्ण करती हैं और कहीं न कहीं से किसी न किसी पर ये तट पर शिद्ध संत।ցगों के दरसन होई जाते हैं। नर्वजादी के तट रहिस्थों से भरा वूआ है। Allah आज भी मा नर्वजादी के तट पर आज भी मा नर्वजादी के बिलकुल किनारे किनारे आपको गुपत और सिद्ध संत मिल जाएंगे। जिनकी हमें जानकारी नहीं हैं और हम वीडियो के माध्यम से ऐसे ही गुप्त और सिद्ध संतों के दर्सन वीडियो के माध्यम से अक्तगणों को दर्सकों को कराना चाहते हैं हमारे यही उद्धे से के मा नर्वदा जी के तटपर और मा नर्वदा जी के किनारे जो भी सिद् संथ हैं मा नर्वदा जी की भक्ति करते हैं दिन भर राम राम जबते हैं ऐसे ही सिद्ध संथ हैं हमारे घोगरा कुटी वाले संथ बाबा जी नर्मदे हर अब जे बाबा जी की बाबा जी की डाल बन रही है बाबा जी डाल बना रहे हैं बाबा जी के हाथ का ये दाल बन रही है बाबा जी की बाबा जी बिल्कुल अच्छा अब महराज जी दाल को बेकुंटी बोलते हैं सिद्ध संतों की भाषा में दाल को बेकुंटी कहा जाता है ये बेकुंटी तैयार हो रही है बेकुंटी बन रही है महराज जी के बेकुंटी तेयार कर रहे है महराज जी अबी भाई बेठो आप अच्छा अच्छा आप बेठी परसाद पांके जाएए परसाद गरन करके जाएंगे महराज जी परसाद पांके जाएए गरन करना मा का भूर लगाते हैं और फिर पिरसाद बागे फिर जाना, आप चले मुझ जाना, जी जी महराजी, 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 जी मह कर clicking रहा के रभावा जी के द्वारा टिक्कड बनाले जा रहे हैंmeter कि बाबाजी इनको टिक्कड ही बोलते हैं बावा जी टिकड़ बना रहा है बावा जी निइन्यन्याविय साली की उमर हो चुकी है लेक navi भोजन परसादी अपने हातों से ही बनाते हैं और मा नर्वधा जी को भोग लगाते हैं ये बहुत बड़ी बात है इस उमर में भोजन परसादी बनाना इतनी मेहनत के साथ मा नर्वदा मैया के तटपर जब होजन परशादी बने बाई दिसको रहने पाएगा उसको पता लगाएगा अज़ अज़ देखने वाला क्या ज़र बाई टिक्ड़ है वो तो अज़ बाई जी द्वारा टिक्ड़ बाई बना जा रहा है बाई जी से हमने बोला कि बाई जी हम मदद करवा देते हैं तो बाई जी के लिए नहीं आप लोग बेटे हैं आप लोग भक्त हैं आप लोग हमारे हतिती हैं तो बाई जी स्वयम बना के भोजन परशादी आज कि खिला रहे हैं बाबा जी का प्रेम इतना प्रेम है कि और इसी भोजन प्रसादी तो एक सोभाग साली मनस्कों ही प्राप्त होती है वो भी मा नर्वदा जी के तट पर भोजन प्रसादी वो भी सिद्ध संतों के हाथ का अगर भोजन मिले तो बहुती सोबाग के साली होते हैं और जीवन सफल हो जाता है इसे सिद्ध संतों के हाथ के भोजन परसादी गिनन करने पर संत के हाथ का भोजन करना तो एक सोबाग के साली सोबाग की बात होती है और बाबाजी इदनी महनस से बोजन परसादी तैयरी गर रहे हैं अच्छा बाबा जी जब ज़्यादा लोग आ जाते होंगे तो फिर आप उनसे बोलते हो का भई ये चलो बनाने में मदद करवाओ बाई आप बहुत बात दे लेती है कि चार बात तक तो हम बना देते हैं आप टिकड़ विल्गल तैयार हो गए है फूल के ये टिकड़ बन गाए है अब बन रहा है और हमारे तो सोवागे हैं हो सकता है पिछले जनम में हमने कोई ये से पुन्न करे हों कि हमें सिद्ध संतों के भोजन प्रसादी गिनन करने का मूखा मिला है और जब भी हम मा नर्वदा जी के तट पर दर्सन करने के लिए मा नर्वदा जी के लिए दर्सन के लिए निकलते हैं तो मा नर्वदा जी से हमारी यही आसा रेती है कि हमें सिद्ध संतों के भी दर्सन हो जाएं और मा नर्वदा जी ये आसा हमारी परिपूर्ण करती है दरसंत होते ही होते हैं साथ में सिद्ध संतों के हाथ की भोजन परसादी भी हमें मिल जाती है इससे सोवाग के साली मनसोर कोई नहीं हो सकता जेहो नर्वदा मया की जे हम वीडियो के माद्य हम से दरसक गणों को और मा नर्वदा भक्तों को सरदालों को यही बताना चाहते हैं कि साथू संत जो तपस्या कर रहे हैं वो समाज के कल्यान के लिए ही कर रहे हैं ऐसा नहीं है कि वो अपना खुद का स्वेम का कल्यान कर रहे हैं जब हम बाबा जी से पूछते हैं कि बाबा जी आप इतनी कठिन तपस्या क्यों कर रहे हैं तो बाबा जी यही कहते हैं कि सब समाज की कल्यान के लिए कर रहे हैं जो धर्ती पर पाप बढ़ते हैं इनकी बाबाओं सिद संतों की तपस्यावों से वो पाप कम होते हैं और हमारी धरती माता जो है उन पापों से मुक्त होती है। ऐसा बाबाजी बताते हैं इसा नर्मदेहर। अब यग करवाते हैं तो वो कितने साल से करा रहा है यगवी। बाबाजी बहुती सीधे और सरल है बाबाजी को ज़्यादा ताम जहाम पसंद नहीं है बाबाजी 40 साल बाबाजी नी इसी कुटिया में निकाल दिया है संत कुटी घोगरा कुटी है ये मा नर्वदा जी के तड़ पर घोगरा कुटी वाले बाबाजी कहलाते हैं गाउं में जब हम पूछते हैं के भाई या बाबा जी कहां पर हैं सो साल की उमर बताते हैं गाउं के लोग बाबा जी की बाबा जी मा नर्वदा जी को भोग लगा रहा है संद्य कुटी में जब भी भोजन परसादी गिरन तयार होती है तो सबसे पहले मा नर्वदा जी को भोग लगता है बाबा जी मा नर्वदा जी को भोग लगा रहा है इसके बाद ही भोजन परसादी गिरन की जाती है ड्रूप टूझ झालेगों तेको से ज लिए झालेगों, तेको न में तेको जय झालेगों